दोस्तों, एक कहावत कही जाती है कि everything is fair in love and war, यानी कि प्यार और जंग में सब कुछ जायज़ है। प्यार और जंग में सब कुछ जायज़ हो या फिर ना हो, लेकिन पॉलिटिक्स में सब कुछ जायज़ जरूर है, क्योंकि अगर यहाँ सब कुछ जायज़ नहीं होता तो ना तो radhika khera आज भाजपा में होती और ना ही ये कांग्रेस के लिए वो सब कुछ बोल रही होती जो कभी भाजपा के लिए बोला करती थी। अभी radhika khera का समझ भी आता है कि कांग्रेस एक डूबता जहाज है जहां से हर कोई उतरना चाहता है, भागना चाहता है। इसे वहां पर अपना स्कोप, अपना फ्यूचर नहीं दिखाई दे रहा था, जिसकी वजह से इसने कांग्रेस छोड़ दी। लेकिन भाजपा की आखिर ऐसी क्या मजबूरी थी जो इसके जैसी जहरीली इंसान को भाजपा ने अपनी पार्टी में शामिल करा लिया और डायरेक्ट अपने अध्यक्ष से ही मिला दिया। अभी भाजपा वाले इसे एक्सेप्ट करें या फिर ना करें, भाजपा वाले इसे पसंद करें या फिर ना करें, लेकिन पर्सनली मैं तो कभी भी इस औरत को पसंद नहीं करने वाला हूं, इस औरत को सपोर्ट नहीं करने वाला हूं। ये वीडियो बनाने की वजह बस यही थी कि इसके जैसा दोगला इंसान, इसके जैसा हिपोक्रेट इंसान मैंने आज तक नहीं देखा और हिपोक्रेसी की एक पराकाष्ठा हमें इस वीडियो में देखने को मिल रही है।
क्या राहुल सबसे नाकाम नेता है?
कांग्रेस पार्टी के सबसे नाकाम नेता है, पूरे देश के सबसे नाका, नाकाम नेता फिलहाल है।
क्या राहुल गांधी ने कांग्रेस की लुटिया डुबो दी?
बिल्कुल, दोनों ने, भाई बहन ने।
क्या कांग्रेस पार्टी भ्रष्ट है?
बिल्कुल है,
अचानक भ्रष्ट हो गई?
हमेशा से थी पार्टी।
कल तक आप बीजेपी को भ्रष्ट कहती थी, आज कांग्रेस भ्रष्ट हो गई।
देखिए, जब मैं कहीं पे थी तो मुझे झूठ बोलना पड़ता था।
ओ अच्छा, पहले वाला झूठ था, अब वाला सच है।
मुझे हमेशा लगता था कि Kejriwal इंडियन पॉलिटिक्स का सबसे बड़ा हिपोक्रेट है, लेकिन radhika khera Kejriwal जैसे पचासियों पर अकेले ही भारी है। कैसे और आखिर क्या कुछ हुआ हमारे आज के इस इंटरव्यू में, चलिए देखते हैं।
और स्वागत आपका चाय वाला इंटरव्यू में। radhika khera, मुझे अभी भी यकीन नहीं हो रहा, हजम नहीं हो रहा कि कांग्रेस प्रवक्ता radhika khera अब बीजेपी नेता बन गई हैं।
हमें भी नहीं हो रहा।
ये देखिए, पट्टा भी लगा के आई है जिसमें कमल का निशान बना हुआ है। radhika khera, पहला सवाल रैपिड फायर राउंड, क्या बीजेपी सांप्रदायिक पार्टी है?
बिल्कुल नहीं।
क्या बीजेपी हिंदुओं की पार्टी है?
भारतीय जनता पार्टी सबकी पार्टी है,
अच्छा,
क्या यह हिंदू राष्ट्र है?
ये सबका राष्ट्र है।
क्या आरएसएस ने अंग्रेजों का साथ दिया था?
नहीं दिया था।
क्या विपक्षी परिवारवादी हैं सारे दल?
बिल्कुल है,
ओके। क्या विपक्षी दल भ्रष्ट हैं?
बिल्कुल है,
क्या लोकतंत्र खतरे में है?
बिल्कुल। अगर अभी नहीं है, लेकिन अगर विपक्षी दल जीत जाता है तो बिल्कुल भयानक स्थिति हो जाएगी।
फंस गई, फंस गई।
क्या संविधान बदलने की साजिश हो रही है?
किसके द्वारा? हाँ, भारतीय जनता पार्टी तो ऐसा नहीं कर रही, लेकिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस बिल्कुल संविधान बदलने की ताकत है।
और अभी तो रुको, क्योंकि क्लाइमेक्स अभी बाकी है, मेन सवाल अभी बाकी है।
ओके। क्या मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी के रिमोट कंट्रोल हैं, पपेट हैं?
पपेट, या यस,
क्या राहुल गांधी एक नाकाम नेता है?
बिल्कुल।
क्या प्रियंका गांधी के साथ कांग्रेस में अन्याय हो रहा है?
खुद अन्याय करने वाली, उनके साथ क्या अन्याय होगा?
ओके। क्या राहुल और प्रियंका में झगड़ा चलता है, दो खेमे हैं?
ये तो वही दोनों बेहतर बता सकते हैं, लेकिन जितना मैंने दोनों खेमे के आ, खास लोगों से सुना है तो बिल्कुल झगड़ा है, बिल्कुल।
झगड़ा है? क्या झगड़ा है?
पता नहीं, एक खेमा चाहता है कि दूसरा ना आए, दूसरा खेमा चाहता है सबक सिखाया जाए। ये उनके खुद के खास लोगों से मैंने सुना है।
क्या इसीलिए प्रियंका गांधी चुनाव नहीं लड़ पाई रायबरेली से?
अरे क्या जाने, ये तो यही लोग जाने, इन लोगों की माया, शहजादा जी और शहजादी जी जाने।
एक्टिंग देखो, एक्टिंग देखो बंदी की, बहुत जल्दी याद आ गई ऐसे होगी।
ओके, क्या सोनिया गांधी राहुल गांधी को पीएम बनाना चाहती हैं?
बिल्कुल बनाना चाहती हैं,
मतलब कांग्रेस पार्टी परिवारवादी पार्टी है।
बिल्कुल है, बिल्कुल है,
क्या कांग्रेस पार्टी भ्रष्ट है? अचानक भ्रष्ट हो गई।
हमेशा से थी पार्टी।
कल तक आप बीजेपी को भ्रष्ट कहती थी, आज कांग्रेस भ्रष्ट हो गई।
देखिए देखिए मैं कांग्रेस पार्टी में थी, अब जैसे आप न्यूज़ 24 में है, जो आपके चैनल की लाइन होगी आपको लेनी पड़ेगी। मैं कांग्रेस पार्टी की एक निष्ठावान एक,
तो कहीं विचारधारा, कुछ अंतरात्मा की आवाज प्रवक्ताओं के लिए कोई मायने नहीं रखती है।
मैंने जैसे देखिए जैसे मैंने आपको कहा था, मैं इस विचारधारा से आई थी कि महिला का सम्मान होता है यहाँ पे, और ये सेक्युलर पार्टी है, सेक्युलर पार्टी है, वो नहीं है।
वो तो एक मुद्दा हुआ, ठीक है।
भ्रष्टाचार के खिलाफ कहाँ है?
कांग्रेस सेक्युलर नहीं है ना? क्या मनमोहन सिंह ने कहा था पहला हक संसाधनों पर मुसलमानों का है?
बिल्कुल उनका मतलब वही था।
डिबेट डिबेट में कुछ दिन पहले तो आप कह रहे थे नहीं कहा था,
मतलब अब मैं बताऊं, मैं तो अपना पूरा पूरा के पूरा अपना, जिसे कहते हैं ना, पूरी निष्ठा से, पूरी ईमानदारी से अपना प्रवक्ता बिल्कुल मैं जहां थी वहां निभाया।
प्रवक्ता का रोल निभाया था। ओके, क्या कांग्रेस वामपंथियों के कब्जे में आ गई है?
वो तो हंड्रेड एंड थाउजेंड परसेंट। जब जयराम रमेश जी ये कहते हैं कि राहुल गांधी जी के बाद सबसे बड़ा नेता कांग्रेस पार्टी का कन्हैया कुमार है, तो उसका जवाब आपको मिल गया।
क्या बीजेपी तानाशाही है, मोदी तानाशाही है?
बिल्कुल नहीं है।
क्या बीजेपी में वॉशिंग मशीन के जो आरोप लगते हैं वो सही है?
मैं कौन सी वॉशिंग मशीन से धुली हूं? मैं भी तो बीजेपी में गई हूं।
पर बाकी तो हैं जिनको भ्रष्ट बताते थे।
आप कुछ भी कह दे, क्या कहेंगे? भारतीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपनी विफलताओं को छुपाने के लिए लगातार दूसरों पे इल्जाम लगाती है।
अब आपको जवाब देना पड़ेगा। नहीं नहीं, जब तक आप कांग्रेस में थी तब तक आप खुद ये आरोप लगाती थी और सारे लगाते थे वॉशिंग मशीन है।
मैं बोल तो रही हूं कि मैं
अब आप बीजेपी की नेता बन गई, आपको जवाब देना पड़ेगा।
ये तो सुबह शाम यही लाइन
जब तक पार्टी
पार्टी की लाइन,
बोलती रहती थी,
की लाइन बताइए मुझे। बीजेपी नेता पहले किसी नेता को भ्रष्ट बताते हैं, फिर अपनी पार्टी में ले लेते हैं, तब वो भ्रष्ट नहीं रहता है क्या?
पूरा दिन यही लाइन बोलती थी औरत।
तो इसका मतलब कांग्रेस के हिसाब से अब जो उन लोगों को भ्रष्ट बता रहे हैं वो भ्रष्ट नहीं थे तब?
ओके, क्या सीबीआई ईडी का दुरुपयोग हो रहा है देश में?
कहां हो रहा है? जिन जिन्होंने गलत काम किया उनके घर ईडी सीबीआई आ रही है,
पर सारे ईमानदार बीजेपी में, एनडीए में, और सारे बेईमान विपक्षियों में।
तभी तो वो विपक्ष में है क्योंकि वो बेईमान है।
यह आपका आर्ग्यूमेंट था पहले, इसीलिए मैं कह रहा हूं, आप ही कहती थी ना विपक्षी सारे बेईमान।
मैं फिर बोलूंगी, मैंने पूरी जिम्मेदारी से एक कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता का रोल निभाया था।
ओके, भगवान राम के नाम पर क्या बीजेपी राजनीति करती है?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर अपने आराध्य को पूजना राजनीति है तो मुझे लगता है ऐसी राजनीति बिल्कुल करनी चाहिए।
आप राम मंदिर किसने बनवाया?
राम मंदिर कोर्ट के ऑर्डर से बना और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी श्री नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में उस मंदिर को बनाने का सपना पूरा किया गया। हमारी सरकार थी है, इसीलिए ये हुआ, क्योंकि अगर कांग्रेस की सरकार आएगी, जैसे हमें सामने आ रही है चीजें जो राहुल गांधी जी कह रहे हैं, जैसे शाह बानो का केस पलट दिया गया था, वैसे ही राम मंदिर का फैसला भी पलट दिया जाएगा।
आप तो 180 डिग्री टर्न मार लिया आपने, एकदम एकदम 180 डिग्री।
180 डिग्री टर्न नहीं है, ये सच्चाई है, लेकिन जब मैं कहीं पे थी तो मुझे झूठ बोलना पड़ता था।
ओ अच्छा, पहले वाला झूठ था, अब वाला सच है। ओके, पुलवामा में क्या वाकई पुलवामा हमले में सरकार की नाकामी थी? सत्यपाल मलिक सही कह रहे हैं क्या?
सत्यपाल मलिक जी को पहले कहना चाहिए था ना ये सब कुछ,
ये तो बीजेपी की लाइन है।
पर वो एक आम इंसान की भी लाइन है।
आप बोलिए मैं बीजेपी में ही हूं अब।
ये बीजेपी भी छोड़िए और ये आम इंसान की लाइन है।
<laughs>
जब वो वहां थे उसी दिन कहते।
ओके, क्या चौकीदार चोर है?
बिल्कुल नहीं, वो तो सबके सामने है, बिल्कुल गलत था।
रफाल का आरोप गलत था, क्यों लगाया था फिर?
अब राहुल जी ने कहा तो लगाना पड़ा ना।
<laughs> सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक क्या बिल्कुल देश का सही फैसला था और उसमें पाकिस्तान में आतंकवाद को नुकसान हुआ था?
बिल्कुल, पाकिस्तान के क्या हालात है आज सब जानते हैं।
नोटबंदी का फैसला सही था राधिका?
इसे नहीं पता था।
देखिए, काला धन कम हुआ ये तो साफ है। जिस तरीके से आ, कुछ लोग जो परेशान है, खास करके कांग्रेस पार्टी, सबसे ज्यादा तकलीफ उनको हुई है, तो इसका मतलब तो साफ है कि नोटबंदी बिल्कुल सही फैसला था। सबसे तकलीफ, आप आम आदमी से पूछेंगे आपको नोटबंदी, आपको तकलीफ हुई नोटबंदी से? मुझे तो नहीं हुई, आपको हुई? जिनको तकलीफ हो रही है वही चिल्ला रहे हैं।
ओके ओके, आयुष्मान स्कीम सरकार की क्या वो हिट है?
बिल्कुल हिट है, बिल्कुल हिट।
हिट है, पहले फेल थी।
देखिए मैं बोल रही हूँ ना, पहले अब मुझे सोचना नहीं पड़ रहा, पहले सोच के सर्च करके जवाब ढूंढने पड़ते थे।
क्या राहुल गांधी देशद्रोही हैं जैसा बीजेपी कहती है?
देखिए
विदेश में जाकर हिंदुस्तान की बुराई करते हैं, देश में टुकड़े टुकड़े गैंग का समर्थन करते हैं।
कन्हैया उसका एग्जाम्पल है जिसको दिल्ली से टिकट दी गई है और बाहर जाके वो लगातार बोलते हैं। और मैं हमेशा बोलती थी कि सर राहुल जी क्यों ये सब बोलते हैं बाहर जाके,
क्या नरेंद्र मोदी दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता हैं?
एक फिलहाल हैं
ओके, क्या राहुल सबसे नाकाम नेता है?
कांग्रेस पार्टी के सबसे नाकाम नेता है, पूरे देश के सबसे नाका, नाकाम नेता फिलहाल हैं।
क्या राहुल गांधी ने कांग्रेस की लुटिया डुबो दी?
बिल्कुल, दोनों ने, भाई बहन ने
क्या क्या इंडिया गठबंधन का बंटाधार राहुल गांधी ने किया?
फिफ्टी परसेंट, बाकी भी ताल से ताल मिला रहे हैं।
क्या बीजेपी में परिवारवादी कोई नेता नहीं है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी चलाने वाला कोई परिवार नहीं है। कांग्रेस पार्टी में मुझे बता दीजिए कि गांधी परिवार के अलावा कोई अगर चलाए तो
ओके, मतलब आप प्रधानमंत्री की वही परिभाषा दोहरा रही हैं कि परिवार पार्टी चलाता है वो परिवारवादी पार्टी होती है।
बिल्कुल वही तो होता है।
ओके।
और उसी परिवार की, उसी परिवारवादी पार्टी की, उसी करप्ट पार्टी की, उसी देशद्रोही पार्टी की ये बंदी पिछले पंद्रह सालों से गुलामी कर रही थी। सुबह से लेकर शाम तक पानी पी पी कर ये भाजपा को, मोदी को गालियां देती थी। यहां तक कि भाजपा छोड़ो, देश विरोधी जो ताकतें हुआ करती थी ये बंदी उन लोगों को सपोर्ट करती थी। देश के खिलाफ जो लोग बोलते थे उनको ये सुबह शाम सपोर्ट करती थी। देश के हित में जो नीतियां बनती थी ये बंदी उनका विरोध करती थी। आज भाजपा वाले भले ही इसे दिल से एक्सेप्ट कर लें, लेकिन मेरे जैसे हजारों लाखों लोग जो पीएम मोदी और योगी जी की वजह से भाजपा को सपोर्ट करते हैं, पसंद करते हैं और डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली पॉलिटिक्स में इन्वॉल्वमेंट रखते हैं, वो तो इस औरत को कभी भी पसंद नहीं करने वाले। बाकी आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक गुड बाय, नमस्कार, जय हिंद।